निर्गमन अध्याय बारह फिर यहवा ने मिस्र देश में मूसा और हारुन से कहा कि यह महिना तुम लोगों के लिए आरंभका ठेरे, अर्थात वर्ष का पहला महिना यही ठेरे। इसराइल की सारी मंडली से इस प्रकार कहो कि इसी महिने के दस्वे दिन को तुम अपने अपने पितरों के घरानों के अनुसार घराने के पीछे एक-एक मेमना ले रखो। और यदि किसी के घराने में एक मेमने के खाने के लिए मनुष्य कम हो, तो वह अपने सब्क से निकट रहने वाले पड़ोसी के साथ प्राणियों की गिंती के अनुसार एक मेमना ले रखे। और तुम हर एक के खाने के अनुसार मेमने का हिसाब करना। तुम्हारा मेमना निरदोश और पहले वर्ष का नर हो। और उसे चाहे भेडों में से लेना, चाहे बक्रियों में से। और इस महिने के चवदवे दिन तक उसे रख छोड़ना। और उस दिन गोधूली के समय इसरायल की सारी मंडली के लोग उसे बली करें। तब वे उसके लोहु में से कुछ लेकर जिन घरों में मेमनों को खाएगे उसके द्वार के दोनों अलंगों और चौखट के सीरे पर लगाए। और वे उसके मास को उसी रात आग में भूँच कर अखमीरी रोटी और कड़वे साकपात के साथ खाए। उसको सीर, पैर और अत्रडियों समेत आग में भूँच कर खाना। कच्चा वा जल में कुछ भी पका कर न खाना। और उसमें से कुछ बिहान तक न रहने देना। और यदि कुछ बिहान तक रह भी जाये तो उसे आग में जला देना। और उसके खाने की यह विधी है कि कमर बांधे, पाव में जूती पहने और हाथ में लाठी लिये हुए उसे पूर्ती से खाना। वह तो यहोवा का परव होगा क्योंकि उस रात को मैं मिस्र देश के ब सब के पहलोठों को मारूंगा, और मिस्र के सारे देवताओं को भी मैं दंड दूंगा, मैं तो यहोवा हूँ, और जिन घरों में तुम रहोगे, उन पर वह लोहु तुम्हारे निमित्त चिन्न ठेरेगा, अर्थात मैं उस लोहु को देखकर तुमको छोड़ जाऊंगा, और जब मैं मिस्र देश के लोगों को मारूंगा, तब वह विपत्ति तुम पर न पड़ेगी, और तुम नाश न होगे, और वह दिन तुमको स्मरन दिलाने वाला ठेरेगा, और तुम उसको यहोवा के लिए पर्व करके मानना, वह दिन तुम्हारी पिढियों में सदाकी विधी जान कर पर्व माना जाए, साथ दिन तक अखमीरी रोटी खाया करना, उसमें से पहले ही दिन अपने अपने घर में से खमीर उठा डालना, बरन जो कोई पहले दिन से लेकर साथवे दिन तक कोई खमीरी वस्तु खाये, वह प्रानी इस्राइलियों में से नाश किया और पहले दिन एक पवित्र सभा और साथवे दिन भी एक पवित्र सभा करना, उन दोनों दिनों में कोई काम न किया जाए, केवल जिस प्रानी का जो खाना हो उसके काम करने की आज्या है, इसलिए तुम बिना खमीरी की रोटी का पर्व मानना, क्योंकि उसी दिन मानो मैं तुमको दलदल करके मिस्र देश से निकाल दिया है। इस कारण वह दिन तुम्हारी पिडियों में सदा की विधी जान कर माना जाए। पहले महिने के चवधवे दिन की सांज से लेकर 21 दिन की सांज तक तुम आखमीरी रोटी खाया करना। साथ दिन तक तुम्हारे घरों में कुछ भी खमीर न रहे। बरन जो कोई किसी खमीरी वस्तु को खाये चाहे वह देशी हो चाहे परदेशी। वह प्रानी इसराइलियों की मंडली से नाश किया जाये। और कोई खमीरी वस्तु न खाना। अपने सब घरों में बिना खमीर की रोटी खाया करना तब मूसा ने इसराइल के सब पुर्णियों को बुला कर कहा तुम अपने-पने कुल के अलुसार एक-एक मिमना अलग कर रखो और फसह का पशु बली करना और उसका लोहु जो तसले में होगा उसमें जुफा का एक कुछा डुबा कर उसी तसले में के लोह के द्वार के चवखट के सीरे और दोनों अलंगों पर कुछ लगाना और भोर तक तुम में से कोई घर से बाहर न निकले क्योंकि यहोवा देश के बीच होकर मिस्रियों को मारता जाएगा इसलिए जहां-जहां वह चवखट के सीरे और दोनों अलंगों पर उस लोह को तुमारे घरों में मारने के लिए न जाने देगा, फिर तुम इस विधी को अपने और अपने वँश के लिए सदाकी विधी जानकर माना करो, जब तुम उस देश में जिसे यहुआ अपने कहने के अनुसार तुमको देगा प्रवेश करो, तब वह काम किया करना, और जब तुम्हारे लड़के बाले तुमसे पूछे कि इस काम से तुम्हारा क्या मतलब है, तब तुम उनको यह उत्तर देना, कि यहवा ने जो मिस्रियों के मारने के समय मिस्र में रहने वाले हम इसराइलियों के घरों को छोड़ कर हमारे घरों को बचाया, इसी कारण उसक फसर का यह बलिदान किया जाता है तब लोगों ने सिर जुखा कर दंडवत की और इस्राइलियों ने जाकर जो आग्या यहवा ने मूसा और हारुन को दी थी उसके अनुसार किया और ऐसा हुआ कि आधी रात को यहवा ने मिस्र देश में सिहासन पर विराजने वाले फिरोन से लेकर गड़े में पड़े हुए बंधुए तक सब के पहलोठों को बरन पश्यों तक के सब पहलोठों को मार डाला और फिरोन रात ही को उठ पैठा और उसके सब करमचारी बरन सारे मिस्री उठे और मिस्र में बड़ा हाहाकार मचा क्योंकि एक भी ऐसा घर न था जिसमें कोई मरा न हो तब फिरोन ने रात ही रात में मूसा और हारुन को बुलवा कर कहा तुम इस्राइलियों समेत मेरी प्रजा के बीच से निकल जाओ और अपने कहने के अनुसार जाकर यहवा की उपास ना करो अपने कहने के अनुसार अपनी भेडबकरियों और गाय बयलों को साथ ले जाओ और मुझे आशिर्वात दे जाओ और मिस्री जो कहते थे कि हम तो सब मरमिटे हैं उन्होंने इस्राइली लोगों पर दवाव डाल कर कहा कि देश से जटपट निकल जाओ तब उन्होंने अपने गुंधी गुंधाए आटे को बिना खमिर दिये ही कठोतियों समेथ कपड़ों में बांध के अपने अपने कंधे पर डाल लिया और इस्राइली ने मुसा के कहने के अनुसार मिस्रीों से सोने चान्दी के गहने और वस्त्र मांग लिये और यहवा ने मिस्रियों को अपनी प्रजा के लोगों पर ऐसा दयालू किया कि उन्होंने जो जो मांगा वह सब उनको दिया। इस प्रकार इस्राइलियों ने मिस्रियों को लूट लिया। तब इस्राइली रामसे से कूच करके सुकोत को चले और बाल बच्चों को छोड़ वे कोई छवनाख पुरुश प्यादे थे और उनके साथ मिली जुली हुई एक भीड गई और भेडबकरी, गायबैल बहुत से पशु भी गए और जो गुंधा आटा वे मिस्र से साथ ले आये उसकी उन्होंने बिला खमीर दिये रोटीयक बनाई क्योंकि वे मिस्र से ऐसे बर्बस निकल गए कि उन्हें अवसर भी न मिला कि मार्ग में खाने के लिए कुछ पका सके इसी कारण वहां गुंधा हुआ आटा बिना खमीर का था मिस्र में बसे हुए इसराइलियों को 430 वर्ष बीद गए थे और उन 430 वर्ष के बीदने पर ठीक उसी दिन यहोवा की सारी सेना मिस्र देश से निकल गई यहोवा इसराइलियों को मिस्र देश से निकाल लाया इस कारण वह रात उसके निमित्त मानने के अती योग्य है यहां यहोवा की वही रात है जिसका पिढ़ी पिढ़ी से मानना इसराइलियों के लिए अती आवश्य है फिर यहवा ने मूसा और हारुन से कहा पर्व की वीधी यह है कि कोई परदेशी उसमें से न खाए, पर जो किसी का मोल लिया हुआ दास हो और तुम लोगों ने उसका खतना किया हो, वह तो उसमें से खा सकेगा, पर परदेशी और मजदूर उसमें से न खाए, उसका खाना ए अर्थात तुम उसके मास में से कुछ घर से बाहर न ले जाना और बली पशु की कोई हड़ी न तोड़ना पर्व का मानना इस्रायल की सारी मंडली का कर्तव्य कर्म है और यदि कोई परदेशी तुम लोगों के संग रहकर यहवा के लिए पर्व को मनाना चाहे तो वह अपने यहा के सब पुरुषों का खतना कराए तब वह समी पाकर उसको माने और वह देशी मनुश के तुल्ले ठहरेगा पर कोई खतना रहित पुरुष उसमें से न खाने पाए उसकी व्यवस्ता देशी और तुमारे बीच में रहने वाले पर्देशी दोनों के लिए एक ही हो यह जो यहा ने मुसा और हरुन को दी उसके अनुसा सारे इस्राइलियों ने किया और ठीक उसी दिन यहा इस्राइलियों को मिस्र देश से दल दल करके निकाल ले गया